आप देख रहे हैं बीबीसी, मैं हूँ सारिका सिंह और आज बात ड्रैगन की नींद उड़ाने वाले हांगकांग प्रदर्शनकारियों की। यहाँ पिछले पाँच महीनों से चल रहे प्रदर्शन आज बेहद हिंसक हो गए। 24 घंटों के दौरान कुल मिलाकर तीन प्रदर्शनकारी पुलिस की गोली का निशाना बने। इससे पहले एक जंक्शन को ब्लॉक करने की कोशिश कर रहे प्रदर्शनकारियों को रोकने के लिए एक पुलिसकर्मी ने एक प्रदर्शनकारी पर गोली चला दी। एक दूसरी घटना में प्रदर्शनकारियों के साथ बहस के बाद एक आदमी को आग लगा दी गई। इस शख्स को चीन समर्थक बताया जा रहा है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक वीडियो दिखाया गया जिसमें एक शख्स पर कोई तरल पदार्थ फेंका गया, एक दूसरे व्यक्ति ने उस पर आग लगा दी। पुलिस ने कहा कि यह हादसा मा ऑन शान प्लाजा के बाहर हुआ। अधिकारियों ने कुछ ही देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, देखिए उन्होंने क्या कहा।
喺網上片段見到咧，喺
ऑनलाइन वीडियो में हम देख सकते हैं कि इस घटना के पहले दंगा करने वालों के एक समूह ने स्टेशन में तोड़फोड़ की। जो व्यक्ति घायल हुआ है, वो दंगा करने वाले लोगों से बातचीत कर रहा था। उसके बाद उसे पीटा गया और दंगाइयों ने उसे आग लगा दी। लेकिन इसके बाद ऑनलाइन पोस्ट में बेरुखी के साथ लिखा गया कि इस व्यक्ति ने खुद को आग लगा ली। क्या इसकी वजह ये दिखाना है कि हमारे लिए इंसानी ज़िंदगी के लिए कोई सम्मान नहीं है? अब यही लोग दुष्प्रचार करते हुए पुलिस को हत्यारा बता रहे हैं। हकीकत में चोर ही चोर चोर चिल्ला रहा है।
इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पुलिस ने गोली चलाने के अपने फैसले का बचाव किया और कहा कि पुलिसकर्मी ने अपने बचाव में गोली चलाई। फेसबुक पर पोस्ट किए गए इस वीडियो में दिख रहा है कि एक प्रदर्शनकारी से उलझने से पहले वो अपनी रिवॉल्वर निकाल लेता है। जब वो व्यक्ति उसकी तरफ बढ़ता है तो वो उस पर गोली चला देता है। पुलिसकर्मी दो और गोलियाँ चलाता है। हालाँकि पुलिस का कहना है कि सिर्फ एक ही व्यक्ति घायल हुआ है। 21 साल के जिस शख्स को गोली लगी है उसकी हालत अब भी गंभीर है। पुलिस ने इससे पहले एक बयान जारी कर उन अफवाहों का खंडन किया जिसमें दावा किया गया था कि पुलिसकर्मी को गोलियाँ चलाने के आदेश दिए गए थे। दंगाइयों के आक्रामक रुख को देखते हुए प्रदर्शनकारियों को तितर-बितर करने के लिए पुलिस कार्रवाई के दौरान एक अधिकारी ने अपनी सर्विस रिवॉल्वर निकाली और एक व्यक्ति को इससे गोली लगी। लेकिन प्रदर्शनकारियों का कहना है कि पुलिस ने ज्यादतियाँ की और इसकी निंदा की जानी चाहिए। देखिए बीबीसी संवाददाता स्टीफन मैकडोनल्ड की ये रिपोर्ट।
There's been an incredible explosion of anger in Hong Kong today. This is the pedestrian crossing where young activist was shot earlier by a police officer using live ammunition.
Hong Kong में आज गुस्से का ज़बरदस्त विस्फोट दिख रहा है। ये पैदल चलने वालों की वही क्रॉसिंग है जहाँ एक पुलिस अधिकारी ने युवा कार्यकर्ता पर गोली चलाई थी।
All across this crossing, that's the debris from earlier confrontations with the police.
क्रॉसिंग के आसपास पुलिस के साथ पहले ही मुठभेड़ के वक्त का मलबा पड़ा है। जब भी पुलिसकर्मी यहाँ आते हैं, उन्हें हर बार पास खड़े लोगों की गालियाँ सुनने को मिलती हैं।
Every time the riot police come here, they face abuse from bystanders who are blaming them for this shooting.
वो उन्हें गोलीबारी का दोषी बताते हैं और हर बार जब पुलिस यहाँ से जाती है, प्रदर्शनकारी वापस आ जाते हैं।
And
वो बैरिकेड लगा रहे हैं।
every time then the police go, out come the activists again.
अब मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ क्या हो रहा है।
ये जगह थोड़ी फिसलन भरी है। पुलिस वालों की रफ्तार थामने के लिए प्रदर्शनकारियों ने यहाँ तेल गिरा दिया है। यहाँ आप देख सकते हैं कि कैसे प्रदर्शनकारी दोबारा आ गए हैं। जैसा मैंने बताया कि पुलिस जा चुकी है और वो दोबारा बैरिकेड लगा रहे हैं। इस बैरिकेड को आग लगा दी गई और फायर ब्रिगेड ने इसे बाहर निकाला।
हांगकांग में आज के हालात को समझने के लिए उसके इतिहास पर भी एक नजर डाल लेते हैं। चीनियों और अंग्रेजों के बीच पहली जंग के बाद साल 1842 में चीन ने हांगकांग को ब्रिटेन को सौंप दिया। साल अठारह में संधियों के जरिए हांगकांग समेत 235 द्वीपों को ब्रिटेन को निन्यानवे साल की लीज पर दिया गया। फिर दूसरे विश्व युद्ध के दौरान साल 1941 में जापान ने हांगकांग पर कब्जा कर लिया। फिर 1946 में हांगकांग में ब्रिटेन की मदद से दोबारा नागरिक सरकार बनी, उद्योग लगे, अर्थव्यवस्था बेहतर हुई। फिर साल 1970 के आते आते हांगकांग एशिया का इकोनॉमिक पावर हाउस बन गया। फिर डेढ़ सौ साल तक ब्रितानी हुकूमत में रहने के बाद साल उन्नीस में हांगकांग को चीन को वापस सौंपा गया। फिर एक देश दो व्यवस्था की तर्ज पर हांगकांग में नई सरकार बनी, हांगकांग को स्वायत्तता मिली, पर सत्ता का मुखिया चीन ने चुना। हांगकांग में फिलहाल अपना कानून है, अपनी असेंबली है, लेकिन विदेश और रक्षा विभाग चीन के पास है। हांगकांग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी चीफ एग्जीक्यूटिव को चुनाव समिति चुनती है और माना जाता है कि चीफ एग्जीक्यूटिव चुनने में चीन की भूमिका होती है। तो क्या चीन की दखल अंदाजी का डर ही इस हंगामे की सबसे बड़ी और अहम वजह है? आखिर चीन की नीतियां हांगकांग में क्यों नाकाम हो रही हैं? देखिए रिपोर्ट।
पिछले पांच महीने से हांगकांग उबल रहा है। प्रशासन की सख्ती, पुलिस की कार्रवाई, चीन की लगातार चेतावनियों और स्थानीय प्रशासन के आश्वासनों के बाद भी प्रदर्शन का सिलसिला थम नहीं रहा। प्रदर्शनकारी समझौते को तैयार नहीं हैं। हांगकांग की चीफ एग्जीक्यूटिव लगातार स्थिति पर चिंता जाहिर कर रही हैं।
We are all very anxious about Hong Kong, our home. We all hope to find a way out of the current impasse in unsettling times.
हम सभी अपने घर हांगकांग को लेकर बेहद चिंतित हैं। मौजूदा गतिरोध खत्म करने के लिए हम सभी रास्ता निकालना चाहते हैं।
Of the five demands raised by the public, we have in fact responded on various occasions.
लोगों की ओर से उठाई जा रही पाँच मांगों को लेकर हमने कई bar प्रतिक्रिया दी है। पंद्रह जून को हमने कहा था कि बिल को निलंबित किया जा रहा है।
First, on withdrawing the bill.
बाद में ये खारिज हो गया।
On June 15th,
जून में लाए गए एक्स्ट्राडिशन बिल में ऐसे प्रावधान थे कि हांगकांग से लोगों को चीन प्रत्यर्पित किया जा सकता था। इसके विरोध में सड़कों पर उतरे प्रदर्शनकारियों का कहना था कि अगर ये बिल पास हो गया तो हांगकांग पर चीन का नियंत्रण बढ़ जाएगा। बिल खत्म होने के बाद भी प्रदर्शनों का सिलसिला थमा नहीं है। अब प्रदर्शनकारी लोकतांत्रिक सुधार और पुलिस की कथित जातियों की जांच की मांग कर रहे हैं।
We want the government to respond to us. We're not, we're not backing off of what we are doing, uh, what we want from the government to respond. And this is a peaceful protest, and of course, that to let the government know that we are not backing off.
प्रदर्शनकारियों का यह अंदाज ही चीन की चिंता की वजह बना हुआ है। अक्टूबर में जब चीन बीजिंग में कम्युनिस्ट शासन के 70 साल पूरे होने का जश्न मना रहा था, तब चीन सरकार का जितना ध्यान दुनिया को अपनी प्रगति और ताकत दिखाने पर था, वो उतना ही सतर्क हांगकांग के प्रदर्शन को लेकर भी थी।
बीते दशकों के दौरान चीन ने विश्व महाशक्ति के तौर पर दबदबा बनाया है। साउथ China सी में वो अमेरिका और दूसरे देशों को चुनौती दे रहा है, लेकिन हांगकांग में चीन नीतियों और फैसलों को लगातार लोगों के विरोध का सामना करना पड़ रहा है। साल 2003 में विवादित सिक्योरिटी बिल को लेकर 5 लाख से ज्यादा लोग सड़कों पर उतरे और ये बिल खारिज हो गया। साल 2014 के अम्ब्रेला मूवमेंट में हांगकांग के लोगों ने अपने नेता चुनने का अधिकार हासिल करने के लिए प्रदर्शन किया। हालाँकि तब चीन ने अपना रुख नहीं बदला और अब इस साल विरोध की वजह से विवादित एक्सट्रेडिशन बिल रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया है, लेकिन अब भी विरोध की लपटें सुलग रही हैं।
हांगकांग का प्रशासन प्रदर्शनकारियों को बातचीत के जरिए समाधान निकालने का भरोसा दे रहा है, फिर भी प्रदर्शनकारी समझौते के लिए तैयार नहीं है। क्या उन्हें आश्वासनों पर भरोसा नहीं है और उन्हें किस बात का डर है?
ये गुस्सा पहली बार नहीं दिखा है। हांगकांग ने बीते 22 साल में विरोध प्रदर्शनों के जरिए कई बार दुनिया का ध्यान खींचा है।
हम यहाँ हांगकांग में ज्यादा लोकतांत्रिक अधिकारों और आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहे हैं।
राजनीतिक विश्लेषक विरोध प्रदर्शन के इस सिलसिले को आज़ादी की चाहत के तौर पर देखते हैं। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में ब्रिटेन ने वन कंट्री टू सिस्टम्स के तहत हांगकांग को चीन के सुपुर्द किया। डील के मुताबिक अगले 50 साल यानी बीस सैंतालीस तक विदेश और रक्षा को छोड़कर हांगकांग को बाकी मोर्चों पर वो स्वायत्तता हासिल है जो चीन के लोगों के पास नहीं है। लेकिन हांगकांग के लोगों को लगता है कि चीन उनकी आज़ादी को लगातार कम करने की कोशिश में है।
हम सिर्फ स्वतंत्र चुनाव के मूलभूत अधिकार की मांग कर रहे हैं और सरकार से अनुरोध कर रहे हैं कि वो पुलिस के जुल्म पर रोक लगाए।
We are just asking for the fundamental right of free election and urge government to stop the police brutality.
हांगकांग में वक्त भागा जा रहा है।
Time is running out in Hong Kong.
अगले 28 साल में यानी दो हज़ार सैंतालीस में चीन और ब्रिटेन के बीच हुए करार की अवधि खत्म हो जाएगी। उसके बाद हांगकांग की स्वायत्तता का क्या होगा ये अभी साफ नहीं है और यही वो डर है जिसे हांगकांग के लोग खत्म करना चाहते हैं। वो लोकतांत्रिक सुधार और स्वायत्तता बरकरार रखना चाहते हैं।
हांगकांग में प्रदर्शन लगभग पांच महीनों से हो रहा है और इतने लंबे वक्त तक प्रदर्शन का श्रेय प्रदर्शनकारियों के जोश और उनके जज्बे को तो जाता ही है, लेकिन कुछ ऐसी बातें भी रहीं जिनकी वजह से प्रदर्शनकारियों में जोश भरता रहा।
पिछले करीब पाँच महीनों से हांगकांग में हो रहे सरकार विरोधी प्रदर्शन के कई रूप सामने आए हैं। प्रदर्शनों का अंदाज निराला था और संदेश देने का तरीका भी अनूठा।
सबसे ज़्यादा दुनिया का ध्यान खींचा हांगकांग अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर प्रदर्शनों ने। प्रदर्शनकारियों के मेट्रो रेल के कोलून टोंग स्टेशन पर प्रदर्शन ने भी सुर्खियाँ बटोरी। ये प्रदर्शन हिंसक रहा और इससे स्टेशन को भारी नुकसान पहुँचा, जिसके बाद कुछ समय के लिए रेल सेवाएँ रोकनी पड़ी थीं। तेज बारिश के बावजूद लाखों की संख्या में लोग हांगकांग के विक्टोरिया पार्क पहुँचे। उनके हाथों में छाते थे जो अब हांगकांग विरोध प्रदर्शनों का प्रतीक बन चुके थे। विरोध के नए तरीके में लोगों ने हांगकांग को इंच दर इंच नाप दिया। शहर की गगनचुंबी इमारतों से लेकर बंदरगाहों, शॉपिंग मॉल्स तक में शांतिपूर्ण ढंग से मानव श्रृंखला बनाकर विरोध प्रदर्शन किया गया। और आखिर में ग्लोरी टू हांगकांग गाने ने इस प्रदर्शन में एक सुरीली धुन जोड़ दी।
और कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक पर आप मुझे सीधे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट बी बी सी सारिका। आज के लिए बस इतना ही।